नमस्कार दोस्तों, welcome back to junior engineer civil academy. बहुत ही बड़ी खबर आ रही है, जितने भी डिप्लोमा होल्डर स्टूडेंट्स हैं, बीटेक होल्डर स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। बड़ी खबर ये है कि एसएससी जेई का OFFICIAL NOTIFICATION आउट हो गया है और इसके एग्जामिनेशन फॉर्म की नई डेट क्या है वो भी आउट हो गई है। तो इसके बारे में हम फटाफट डिस्कस करते हैं। तो एसएससी जेई का जो नोटिफिकेशन आया उसके बारे में हम बता दें आपको कि जो स्टार्टिंग डेट है वो आपकी 28 जनवरी और जो लास्ट डेट है वो फॉर्म फिलअप करने की वह 25 फरवरी। तो ये डिटेल्स जो लोग पहले वीडियोस देख चुके हैं मेरा, तो उनको नॉलेज में है कि मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको बता दिया था कि 28 जनवरी से एसएससी जेई के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। बहुत से लोगों ने कमेंट किया था कि आप जो गलत इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं, तो ट्रस्ट मी मैं हर बार ट्राई करता हूँ कि आपको ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन मिले। यहाँ से आपको कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी जो आपको मिसगाइड करे। ओके, तो इसके बारे में आप क्लियर हो जाइए कि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है जिससे कि आपका फ्यूचर को आपको बूस्ट मिले, ना कि आप मिसगाइड हो। ओके, तो इसका टेंशन ना लीजिए आप। अब बात करते हैं कि इसका कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं। सबको नॉलेज में कि जितने भी डिप्लोमा होल्डर हैं और डिग्री होल्डर हैं, ओके, सब अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांचेस किस इसके लिए ब्रांच हैं आपकी इसमें civil, electrical, mechanical, quantity surveying and contract, ये सारी होने वाली है इसमें। ओके, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जैसे कि आप इसमें पढ़ सकें इसको पूरा डिटेल में। तो नो, OFFICIAL NOTIFICATION आउट होगा जो कि वो होने वाला है 28 को, जिसमें आपका वैकेंसी दी, दी जानी है। यहाँ पर वैकेंसी नहीं दी गई। और जैसे कि एसएससी अपने देखें पिछले 6-7 महीने से, तो बहुत ही अपने जितने भी एग्ज़ाम है उसने उस सब एग्जामिनेशन में वेरिएशन किया है कुछ ना कुछ। तो हम देखते हैं कि एसएससी जेई में कुछ वेरिएशन होने को मिलता है या नहीं मिलता है। ओके, और साथ ही आपके लिए बहुत बड़ी खबर आ रही है कि बहुत ही जल्दी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है आरआरबी जेई के सीबीटी 1 की, जो कि सभी ब्रांच के लिए कॉमन होने वाला है। और साथ ही हम लोग स्टार्ट करेंगे टेक्निकल, टेक्निकल में स्टार्ट करने वाले हैं सिविल इंजीनियरिंग की, जो कि आपके काम आने वाली है आरआरबी जेई और एसएससी जेई का। आपको इस लेवल से पढ़ाया जाएगा कि आपको कुछ नहीं आता और हाई लेवल यानी जीरो टू टॉप आपको सब कुछ पढ़ाया जाएगा और बेसिक से पढ़ाया जाएगा कि आपको कुछ नहीं आता फिर भी आप उस चीज़ को कर पाएंगे। और साथ ही साथ आपके मॉक टेस्ट भी कराए जाएंगे। अब स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे कि पहले ही क्लियर कर देता हूँ ये बात मैं कि सर क्या कुछ मटेरियल फ्री रहेगा सब कुछ या फिर कुछ पेड रहने वाला है। देखिए कुछ वीडियोस फ्री रहेंगी, अराउंड 50% मटेरियल आपका फ्री रहेगा और अराउंड 50% वीडियोस लेक्चर आपके पेड रहने वाले हैं।
जितना आप सपोर्ट्स करेंगे उतना मैं ट्राई करूँगा फ्री रखने के लिए, ओके। और साथ ही साथ जो कि टेस्ट सीरीज़ रहने वाली है वो फ्री नहीं रहने वाली है, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ में बहुत ही मेहनत लगती है उसको प्रिपेयर करने में, उस लेवल तक ले जाने में। तो टेस्ट सीरीज़ एकदम फ्री नहीं रहने वाली, लेकिन टेस्ट सीरीज़ का जो कॉस्ट रहने वाला है वो इतना रहने वाला है कि आप लोग आराम से पे कर सकेंगे, उसका टेंशन ना लीजिए। सिर्फ आप फोकस करिए अपना सिलेक्शन निकालने के लिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपने गौर करा हो कि R R B J E, okay, S S C, U P triple S C, okay, और अदर स्टेट एम पी, बिहार और अदर स्टेट एग्ज़ाम है, ये एग्ज़ाम हो रहे हैं आपके कंटिन्यूस, यानी कि हर महीने से। मैं बात करूँ तो अप्रैल के बाद जहाँ तक नॉलेज में है मेरा, तो सब exam one by one start होने वाले हैं, ओके। तो आप पर लगातार एग्ज़ाम आ रहे हैं, तो आपको ये जो छः से सात महीने है ना, सिक्स टू सेवन मंथ है जो, उसमें बहुत ही आपके पास बड़ा मौका है इस साल। आपको पता है क्यों मौका है, क्योंकि गवर्नमेंट चेंज हो रही है और वैकेंसीज बहुत ज़्यादा आने वाली होती हैं जो आती हैं, और हर पाँच साल में ये बड़ा मौका लगता है। तो इस बार बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी आई है, तो आप जी जान लगा के मेहनत में लग जाइए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ, जहां पर हम आप लोगों को बहुत ही बढ़िया तरीके से स्टार्ट कराएंगे, ओके। तो मुझे लगता है कि आपके सारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके कुछ भी डाउट रह जाते हैं तो आप नीचे कमेंट करके कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं आरआरबी जेई के सीबीटी वन की, ओके, सारे वीडियो लेक्चर फ्री नहीं होने वाले हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको टेक्निकल का भी मिल जाएगा यहाँ पे। जितना आप सपोर्ट करेंगे उतना मैं ट्राई करूँगा फ्री रखने का, ओके। उस पर भी हम लोग सोचेंगे कितना कॉस्ट रखना है, आपका फीस रखी जाएगी। और इस चैनल पे आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहेंगे, जितने भी रिक्रूटमेंट आने वाले हैं सभी इंजीनियरिंग से, वो सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो या मैकेनिकल हो। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, और आप इस ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कि हम आपको रेगुलर अपडेट करते रहें R R B J E, S S C J E और अदर एग्जाम के बारे में, तो मेक श्योर कि इस चैनल को subscribe कर लेना और साथ ही बेल के घंटे का आइकन को भी दबा देना। और इस वीडियो को तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि SSC je का नोटिफिकेशन आया है, एक त्यौहार टाइप में होता है बच्चों के लिए जो डिग्री और डिप्लोमा होल्डर हैं, क्योंकि सब लोग ताक लगाए बैठे रहते हैं SSC je का नोटिफिकेशन कब आएगा, उसका नोटिफिकेशन आ चुका है। तो मेक श्योर कि जितने भी आपके ग्रुप्स हैं और जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं जो लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं SSC je से, उनके साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं ऐसे अगले वीडियो में, जहाँ पे हम आप, आप लोगों को फ्यूचर को बूस्ट देने का ट्राई करते रहेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।